पुरधान नरेंद्र मोदी आत्ता बोलता है तलाहान मुलांचा लसी करना वाबत कदाचित कुटली घोशना ओने ची शक्क्याद बगुत बगयात में को काई मंटक मोदी बस आने ही वाला है आप सभी 2022 के स्वागत की तैयारी में जुटे हैं लेकिन उत्सा और उमंग के साथ ही ये समय सचेत रहने का भी है आज दुनिया के कई देशों में कोरोना के नए वेरियंट ओमिक्रोन की बजह से संक्रमन बढ़ रहा है भारत में भी कई लोगों के ओमिक्रोन से संक्रमित होने का पता चला है मैं आप सभी से आग्रह करूँगा कि पैनित नह करें हाँ सावधान रहे सतर्क रहे मास्ट उसका भरपुरूपयोग करें और हाथों को थोड़ी थोड़ी देर पर धुलना इन बातों को हमें भूलना नहीं है आज जब वाइरस म्यूटेट हो रहा है तो हमारी चुनोतों क्या सामना करने की ताकत और आत्म विस्वास भी मल्टिप्लाइ हो रहा है हमारी इनोवेटिव स्पिरीट भी बढ़ रही है आज देश के पास अठारा लाख आईसोलेशन बेट्स हैं पांच लाख आउक्सीजन सपोर्टेड बेट्स हैं एक लाख चालिस हजार आईसीऊ बेट्स हैं आईसीऊ और नौन आईसीऊ बेट्स को मिला दें तो नब्बे हजार बेट्स विशेश तोर पर बच्चों के लिए भी हैं हाद देश में तीन हजार से जादा पी ऐसे ऑक्सीजन प्रांट्स काम कर रहे हैं चार लाख ऑक्सीजन सिलिंडर्स देश भर में दिये गए हैं राज्यों को जरूरी दमाओं की बफर डोस तैयार करने में सहायता की जा रहे हैं उन्हें परियाप्त और टेस्टिंग किड्स भी मुहया कराई जा रहे हैं साथियों कोरोना वैस्वीक महामारी से लड़ाई का अब तक का अनुभव यही बताता है कि व्यक्तिगत स्तर पर सभी दिशान निर्दर्शों का पालन कोरोना से मुकामले का बहुत बड़ा हत्यार है और दूसरा दिया रहा है वैक्षिनेशन हमारे देश ने भी इस बिमारी की गंभीरता को समझते हुए बहुत पहले वैक्षिन निर्मार पर मिशन मोड में काम करना शुरू कर दिया था वैक्षिन पर रिसर्च के साथ साथ ही एप्रूबल प्रोसेशिस, सप्लाई चेन, डिस्टिबुशन, ट्रेइडिंग, आई टी सपोर्ट सिस्टिम, सर्टिफिकेशन पर भी हमने निरंतर काम किया इन तैयारियों का ही नतीजा था कि भारत ने इस साल सोला जन्वरी से अपने नागरिकों को वैक्षिन देना शुरू कर दिया था ये देश के सभी नागरिकों का सामुहिक प्रयास और सामुहिक इच्छा शक्ति है कि आज भारत 141 करोड वैक्षिन डोज किया है अभुत पुर्वा और बहुत मुश्किल लक्ष को पार कर चुका है आज भारत की वैस्क जनसंख्या मैं से 61% से जादा जनसंख्या को वैक्षिन की दोनों डोज लग चुकी है इसी तरह वैस्क जनसंख्या मैं से लगभग 90 प्रतिशत लोगों को वैक्षिन की एक डोज लगाई जा चुकी है आज हर भारतवासी इस बात पर गर्व करेगा कि हमने दुनिया का सबसे बड़ा सबसे विस्तारित और कठीन भवगोलिक स्थित्यों के बीच इतना सुरक्षित वैक्षिनेशन अभियान चलाया कई राज्य और विशेस तोर से टूरिजम की दुरस्टी से महत्वपुन राज्य जैसे गोवा, उत्राखन, हिमाचल जैसे राज्यों ने शत प्रतिशत सिंगल डोज वैक्षिनेशन का लक्ष हासिल कर लिया है आज देश के दूर सुदूर गाउं में जब शत प्रतिशत वैक्षिनेशन की खबरे आती हैं तो मन को संतोष होता है यह प्रबान है हमारे हेल्थ सिस्टिम की मजबूती का हमारी टीम डिलिवरी का हमारे हेल्थ केर वरकर्स के डेडिकेशन और कमिटमेंट का और देश के सामान ने मानवी के अनुशातन और विज्ञान में उनके विस्वास का हमारे देश में जल्दी ही नेजल वैक्सिन और दुनिया की पहली डी एने वैक्सिन भी शुरू होगी साथियों कोरोना के खिलाब भारत की लड़ाई शुरू से ही वैज्ञानिक सिद्धानतो वैज्ञानिक परामर्ष और वैज्ञानिक पद्धती पर आधारित रही है पिछले ग्यारा महिने से देश में वैक्सिनेशन अभ्यान चल रहा है देशवासी इसके लाब भी महसुस कर रहे हैं उनकी रोजमरा की जिन्दगी सामान ने हो रही है आर्थिक गतिविधियों भी दुनिया के कई देशों की तुलना में उत्साहजनक रही हैं लेकिन सात्यों हम सभी जानते हैं कि कोरोना अभी गया नहीं है ऐसे में सतर्कता बहुत जरूरी है देश को सुरक्षित रखने के लिए देश वासियों को सुरक्षित रखने के लिए हमने निरंतर काम किया है जब vaccination शुरू हुआ तो उसमें भी बैज्ञानिक सुझाओं के आधार पर ही ये तै किया गया कि पहली डोज किसे देना शुरू किया जाएं पहली और दूसरी डोज में कितना अंतराल हो जने कोरोना हो चुका है उन्हें कभ वैकसिन लगे और जो co-morbility के से ग्रश्ट है उन्हें कब वेक्सिन लगे ऐसे निर्णय लगातार किये गए और ये परिस्तितियों को संभालने में काफी मददगार भी साबिद हुए हैं भारत ने अपनी स्थिती परिस्तिति के अनुसार भारत के वेग्यानिकों के सुझाव पर ही अपने निर्णय लिये हैं वर्तमान में ओमिक्रोन की चर्चा जोरो पर चल रही है विश्व में इसके अनुभव भी अलग-अलग है अनुनमान भी अलग-अलग है भारत के वेग्यानिक भी इस पर पूरी बारीकी से नजर रखे हुए हैं इस पर काम कर रहे हैं हमारे वेक्सिनेशन को आज जब ग्यारा महिने पूरे हो चुके हैं तो सारी चीजों का वेग्यानिकों ने जो अध्यान किया है और विश्व भर के अनुभववों को देखते हुए आज कुछ निर्णे लिए गए हैं आज अटल जी का जन्मदिन भी हैं क्रिस्पस का तेओहार भी हैं तो मुझे लगा कि इस निर्णे को आप सब के साथ साजा करना चाहिए साथियों पंदरा साल से अठारा साल की आयू के बीच के जो बच्चे हैं अब उनके लिए देश में वेक्सिनेशन प्रारब होगा दोहजार बाईस में तीन जन्वरी को सुमवार के दिन से इसकी शुरुआत की जाएगी यह फैसला कोरोना के खिलाब देश की लड़ाई को तो मजबूत करेगा ही स्कूल कॉलेजों में जा रहे हैं हमारे बच्चों की और उनके माता पिता की चिंता भी कम करेगा साथियों हम सब का अनुभव है कि जो कोरोना वारियर्स है हेल्थ केर और फ्रंट लाइन वर्कर्स है इस लड़ाई में देश को सुरक्षित रखने में उनका बहुत बड़ा योगदान है वो आज भी कोरोना के मरीजों की सेवा में अपना बहुत समय बिताते हैं इसलिए प्रिकोशन के द्रस्टी से सरकार ने निनने लिया है कि हेल्थ केर और फ्रंट लाइन वर्कर्स को वैक्षिन की प्रिकोशन डोजबी प्रारंब की जाए इसकी शुरुवात दोहजार बाइस में दस जनवरी सोमवार के दिन से की जाएगी साथियों कोरोना वैक्षिन का अब तक का ये भी अनुभव है कि जो अधिक आयूवाले हैं और पहले से ही किसी न किसी गंभीर बिमारी से पीडित है उन्हें प्रिकोशन लेना सलाग योग्य है इसको ध्यान में रखते हुए साथ वर्षे उपर की आयूके को मर्बिडिटी वाले नागरिकों को उनके डॉक्टर के सलापर वैक्षिन की प्रिकोशन लोज का विकल्प उनके लिए उपलब्द होगा ये भी दस जनवरी से प्रारम होगा साथियों मेरा एक आग्रह है कि अफ़ा, भ्राम और डर पैदा करने के जो प्रयास चल रहे हैं उनसे बचना चाहिए हम सभी देश वाच्चों ने मिलकर अब तक दुनिया का सबसे बड़ा वैक्सिनेशन अभ्यान चलाया है आने वाले समय में हमें इसको और गती देनी है और विस्तार देना है हम सभी के प्रयास ही कोरोना के खिलाप इस लड़ाई में देश को मजबूत करेंगे आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद अबीपी माजा उगडा डोले बगा नीट